नमस्कार, Easy Home Tips चैनल में आपका स्वागत है। मैं संतोष चौहान। अपनी इस वीडियो में मैं आज बताने जा रही हूँ कि जिनको भी खून की कमी है और कमजोरी रहती है, एनीमिया है, तो ये एक ऐसा कारगर उपाय है जिससे कि खून की कमी आपकी दूर हो जाएगी। ये अंजीर है, इसे अंजीर कहा जाता है और इस तरह से ये छल्लों के रूप में पिरोई हुई एक लकड़ी में पिरोई हुई आती है। तो ये अंजीर आपको जैसे मान लीजिए ज़्यादा अगर आपको खून की कमी है तो आप चार अंजीर लीजिएगा, अगर आपको ज़्यादा कमी नहीं है तो दो अंजीर और पाँच छः मुनक्का आपको रात में इसको भिगोना है एक गिलास पानी में। आधा गिलास पानी ले लीजिएगा, आधा गिलास पानी में आपने भिगोना है। मैंने यहाँ पे दो अंजीर और पाँच छः मुनक्का हैं वो भिगो कर रख रखे हैं। ये मैं अपनी बेटी को देती हूँ। उसको टाइफाइड हो गया था और उसमें एकदम से खून की कमी आ गई थी, तो उसको एक हफ्ते में ही उसका 11.2 था और तेरह मतलब तेरह पॉइंट वन हो गया उसका जो हीमोग्लोबिन था, तेरह पॉइंट वन हो गया। एक हफ्ते में ही बहुत फ़र्क आया था उसको, लेकिन वो बीमार थी इसलिए मैं उसको दोनों टाइम देती थी। आप इसको एक टाइम यूज़ कर सकते हैं या अगर बहुत ज़्यादा खून की कमी है तो दोनों टाइम भी यूज़ कर सकते हैं। ये अंजीर को मैंने ऐसे भीगी हुई है, तोड़ लिया है और जो मुनक्का है, मुनक्के के अंदर से जो बीज होता है मुनक्के का, वो आपको निकालना है। मुनक्के का बीज आपको यूज़ नहीं करना है, वो आप केयरफुली निकाल दीजिएगा। ज़्यादातर एक मुनक्के में दो बीज होते हैं तो उनको आप ज़रूर निकाल दीजिएगा। तो इस तरह से ये पाँच छः जो मुनक्के लिए हैं मैं सभी के पहले बीज निकाल दूँगी। और अंजीर क्योंकि भीगी हुई है तो आसानी से टूट जाती है, तो अंजीर को बीच में से तोड़ के हमने रख लेना है। फिर हम जो सिलबट्टा है, सिलबट्टे पे हम इसे पीसेंगे, इसको चटनी की तरह ये हो जाएगा। ये बहुत ही कारगर उपाय है, मेरा ये इस्तेमाल किया हुआ है, मैं अपने बच्चों पे इस्तेमाल करती हूँ, तो ये आ, कारगर उपाय है। अब इसको हम सिलबट्टे पे पीस लेंगे अंजीर और मुनक्का को। मैं डेली अपनी बेटी को इसको देती हूँ, उसको बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ा है इस चीज़ से। तो जिनको भी एनीमिया है, सारे दिन थकावट रहती है, खून की कमी है, तो ये उपाय आप ज़रूर आजमाइएगा। अब इसको हम ऐसे चटनी की तरह पीस लेंगे और बड़ी आसानी से पिस जाता है क्योंकि मुनक्का भी भीगा हुआ होता है और अंजीर भी भीगा हुआ होता है। रात में मैं इसको भिगोती हूँ और ये इजीली बहुत आसानी से सिलबट्टे पे पिस जाता है। अब हम इसको एक कटोरी में निकाल लेंगे।
और इसको जब आप सुबह मॉर्निंग में खाएंगे तो उसके बाद आपने आधे घंटे तक नाश्ता नहीं करना है। वैसे तो इसको खाने के बाद भूख लगती ही नहीं है, काफ़ी देर तक भूख नहीं लगती है, काफ़ी हेल्दी होता है ये। तो इस तरह से चटनी की तरह पिस गया, बस ऐसे ही आपको ये खाना है सुबह खाली पेट। तो ज़रूर इसको आजमाइएगा इस प्रयोग को। और ये पानी आपको इसके ऊपर से पीना है जो भिगोया हुआ था। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इस नुस्खे को आप ज़रूर आजमाइएगा और फीडबैक दीजिएगा आपको कितना फ़र्क पड़ा। धन्यवाद।